यहाँ पर हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, जो कि हम इसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं। लेकिन हमसे बोला है कि इस आइडेंटिटी का यूज़ करके इसकी वैल्यू निकालो। अब यहाँ पर हमारे पास है x plus a x plus b इस फॉर्म में लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे तो हमारे पास दो ही नंबर्स हैं। तो इसको पहले हम इस फॉर्म में लिखते हैं। 501 को हम लिख सकते हैं 500 प्लस वन और 502 को हम लिख सकते हैं 500 प्लस टू। इसको हम x plus a x plus b के साथ कंपेयर करेंगे तो x हमारा आ जाएगा 500, a हमारा आ जाएगा 1 और b हमारा आ जाएगा 2 के इक्वल। इन तीनों की वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे तो ये हमको मिल जाएगा इसके इक्वल। अब यहाँ पर हमारे पास है 500 का स्क्वायर, इसका स्क्वायर यानी कि 500 इंटू फाइव हंड्रेड। इनको मल्टीप्लाई करने के लिए हम 5 और 5 को मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो कि हमारा 25 आएगा। और इसमें जितने ज़ीरो हैं, यहाँ पर ये है चार ज़ीरो, तो चार ज़ीरो लगा देंगे, तो ये हमारा आ जाएगा two five double zero double zero plus one plus two यानी कि three into five hundred plus one two ज़ा टू। ये हो जाएगा twenty five zero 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 plus three into five हमारा होगा फिफ्टीन, और जितने ज़ीरो हैं उतने ज़ीरो यहाँ पर लगा देंगे, दो ज़ीरो हैं प्लस टू, तो ये हमारा आ जाएगा इसके इक्वल। अब इन तीनों को ऐड करना है, ये है ट्वेंटी फाइव, नीचे है फिफ्टीन, फिफ्टीन हंड्रेड और ये है टू। इसको ऐड करना है तो ये हो जाएगा two zero five one two five, यानी कि ये आ गया two five one five zero two के इक्वल।